Hello hello everyone, welcome to our channel Udaan sapno ki. आज हम करेंगे कक्षा आठ की गणित की worksheet worksheet नंबर 35, जो कि आपकी डेट ग्यारह Feb की है। बीजीय व्यंजक का जोड़ एवं घटा। बेटा बीजीय व्यंजक आप लास्ट वर्कशीट में पढ़ चुके हैं, उनको जोड़ना और घटाना सीखेंगे। देखिए ये तालिका दे रखी है, इनको देखें और सोचें। 123 को जब मैं 135 में जोड़ती हूँ तो दो सौ अट्ठावन मिलता है। चार आम और सात आम को जोड़ती हूँ तो ग्यारह आम मिलता है। आठ पेंसिल और सात पेंसिल को जोड़ती हूँ तो पंद्रह पेंसिल मिलती हैं। लेकिन मैं अगर चार आम और सात पेंसिल को जोड़ूँ तो क्या हम जोड़ सकते हैं? नहीं जोड़ सकते। क्यों? क्योंकि दोनों एक जैसी चीज़ें नहीं हैं। हाँ, हम इसे नहीं जोड़ सकते क्योंकि ये एक जैसे नहीं हैं। हमने ऊपर तालिका में देखा कि हम अलग चीज़ों को नहीं जोड़ सकते, उसी प्रकार बीजीय व्यंजक में असमान पदों को नहीं जोड़ सकते। ठीक है, सिर्फ समान पदों को जोड़ सकते हैं। और समान और असमान मैंने लास्ट वर्कशीट में भी बताया था। ठीक है, समान मान लीजिए कि मैंने टू एक्स लिखा है, फोर एक्स लिखा है, तो ये दोनों समान हो गए। अगर मैंने एक्स स्क्वायर लिखा है, फोर एक्स एक्स स्क्वायर लिखा है, तो ये दोनों समान हो गए। लेकिन ये और ये समान नहीं है, ये असमान पद है। क्लियर है? चलिए तो फिर कलर थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ मैं। हाँ, तथा समान पदों को जोड़ व घटा सकते हैं। एग्जाम्पल फोर एक्स वाई और सेवन एक्स वाई, इन दोनों, ये दोनों समान पद हैं, इसलिए हम इन्हें जोड़ सकते हैं और घटा भी सकते हैं। जब हम जोड़ते हैं तो फिर ये ग्यारह एक्स वाई आ जाता है, घटाते हैं तो माइनस थ्री एक्स वाई आ जाएगा। परंतु फोर एक्स स्क्वायर वाई और सेवन एक्स वाई को हम नहीं जोड़ सकते क्योंकि ये दोनों असमान पद है, अलग अलग है। अर्थात four x square plus seven x y is equal to four x square y plus seven x y, मतलब दोनों पदों को जोड़ने की संभावना नहीं है। चलिए और एग्जाम्पल्स हम समझते हैं। थ्री ए बी और ग्यारह ए बी, इनको जोड़ते हैं तो चौदह ए बी आ जाएगा। हाँ, दोनों पद समान है इसलिए हम जोड़ सकते हैं। थ्री एस डी में से माइनस पाँच एस डी घटा दिया तो माइनस टू एस डी आ गया। क्यों घटाया? क्योंकि दोनों समान पद एक जैसे हैं दोनों पद। यहाँ पे देखिए बेटा सेवन और आठ, इसको जोड़ेंगे पंद्रह एफ जी, तो दोनों को हम जोड़ सकते हैं। यहाँ पे देखिए फोर ए एस और ए एस, तो ये कितना हो गया, सात और चार ग्यारह, ग्यारह ए एस हो गया। प्लस यहाँ गलत है, ये six F seven x F G नहीं आएगा, सिक्स एफ जी आएगा। ठीक है, दो पद समान है और एक पद असमान है, केवल दो पदों को जोड़ सकते हैं, जो असमानता उसको हमने ऐसे ही छोड़ दिया। चलिए अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, और भी अच्छे से दिया हुआ है। बेटा देखो मैं आपको समझाती हूँ। अगर मैंने आपको लिखा दे बोला कि 250 और 125 को जोड़ो, तो आप कैसे करेंगे? आप ऐसे लिखेंगे, 250 लिखेंगे, नीचे 125 लिखेंगे, तभी आप उसे जोड़ेंगे या घटाएंगे। तो इसके लिए आपको एक अरेंजमेंट चाहिए होता है, तो आपको सबसे पहले अरेंज करना है। ये लिखा है कि इसमें इसको जोड़िए, तो आप सबसे पहले इसको लिखेंगे। ठीक है, अब दूसरा स्टेप आपका क्या है, जो आपकी पहली लाइन है इसमें देखिए एक्स स्क्वायर, तो दूसरी वाली लाइन में अगर कोई एक्स स्क्वायर वाला है तो ही आप उसके नीचे लिखेंगे, वरना नहीं लिखेंगे। ठीक है, अब देखिए फिर क्या है, एक्स, एक्स वाला कोई है यहाँ पे, एट एक्स है तो हमने एट एक्स इसके नीचे लिख दिया। फिर क्या सात, सात क्या है, अकेला है, है ना, खाली है, मतलब कुछ भी नहीं उसके साथ, तो चार हम इसके साथ जोड़ देंगे। लेकिन अब हमारा भाई सात वाई बच गया, तो सात वाई, वाई वाले तो कोई ऊपर है ही नहीं, तो हम उसको दूर लिख देंगे, अलग से लिख देंगे, ठीक है। जो नहीं है ऊपर वैसा ऊपर में तो अलग लिख देंगे। अब जोड़ दीजिए, सेवन वाई हो गया, सात और चार ग्यारह हो गया, छः और आठ चौदह हो गया, सात का सात हो गया। क्लियर है। हम उन सभी व्यंजक को अलग अलग पंक्तियों में लिखेंगे जिसे जोड़ा जा सकता है। जोड़ते समय समान पद के समान पद के नीचे दूसरे व्यंजक का भी समान पद लिखेंगे, जैसे कि प्रश्न एक दो में दिया गया। चलिए इसे भी देख लेते हैं। इसमें क्या लिखा है, इसमें से इसको घटाना है, ठीक है। तो जिसमें से जिसको घटाना है, इसमें से घटाना है, तो हम इसे पहले लिख लेंगे। लिख लिया, इतना समझ आया। चलिए एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर वाली टर्म आएगी तो इसके नीचे हमने ये लिख दिया। एक्स वाई के नीचे सिक्स एक्स वाई लिखेंगे तो ये हमने यहाँ लिख दिया। वाई जेड जेड वाई के नीचे लिखेंगे तो ये आपका यहाँ थोड़ा सा मिस प्रिंट है, आप यहाँ जेड एक्स लिख लीजिएगा, यहाँ जेड एक्स आएगा, ठीक है। फिर वाई स्क्वायर के नीचे वाई स्क्वायर लिख लिया, तो अब ये नाइन खाली है और ये फाइव खाली है तो इसके नीचे लिख लिया। अब आपको ध्यान रखना है, जब भी घटाने वाले सवाल करने होते हैं तो आपको क्या करना है, नीचे जो निशान होते हैं उनका उल्टा करना है। प्लस है तो माइनस, माइनस है करना है तो प्लस। तो देखो माइनस है प्लस हो गया, प्लस है माइनस हो गया, प्लस है माइनस हो गया, प्लस है माइनस हो गया, कुछ नहीं है तो मतलब प्लस है माइनस हो गया। अब आपको जोड़ने घटाने में इन नंबर को देखना है, नीचे वालों को, ठीक है। आप देखिए कैसे, ये है आपका प्लस का आठ और नीचे है प्लस का पाँच, तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तेरह। क्लियर है। चलिए इससे पहले मैं एक चीज़ और समझा देती हूँ, पहले वो समझ लीजिए। आपको कैसे पता चलेगा कहाँ जोड़ना है कहाँ घटाना है, तो आपको देखिए ऐसा नहीं है कि घटाने का मतलब कि आपको घटाते ही जाना है, यहाँ पे भी जुड़ते हैं संख्याएं। आपको बस ये ध्यान रखना है, अगर दोनों निशान जमा जमा के हैं तो आपको जोड़ना है, दोनों निशान घटा घटा के हैं तो भी आपको जोड़ना है, अगर दोनों निशान अलग अलग हैं तो आपको घटाना है, ठीक है। पहला माइनस है दूसरा प्लस है तो भी आपको घटाना है। लेकिन जो आंसर आएगा उसमें निशान बड़ी वाली जो संख्या होगी उसके साथ जो निशान होगा वो लगेगा। अब देखिए मैं आपको समझाती हूँ, ये प्लस का आठ था, ठीक है, नीचे प्लस का फाइव था, दोनों निशान एक जैसे हैं तो हम जोड़ेंगे, आठ और पाँच तेरह, तेरह लिख दिया। इनमें बड़ा कौन सा है, आठ, आठ के आगे क्या निशान है, प्लस, तो प्लस लगा दिया। क्लियर है। यहाँ देखिए प्लस का पाँच है और नीचे माइनस का नौ, नीचे वाली संख्या के साथ देना है निशान। अब आप देखिए अलग अलग निशान है, अलग अलग निशान में क्या करते हैं, घटाते हैं। तो नौ में से पाँच गया चार, और बड़ी संख्या कौन सी है, नौ, नौ के आगे क्या निशान है, माइनस का, तो माइनस का लगा दिया, ठीक है।
तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस फोर। तो ये देखिए माइनस फोर है। अब यहाँ देखिए बेटा माइनस सेवन है और ये भी माइनस सेवन है, तो दोनों एक जैसे निशान होते हैं तो जुड़ते हैं, तो ये माइनस चौदह आ गया। ये देखिए ये माइनस का सात है और ये माइनस का छः है, दोनों एक जैसे हैं तो तेरह आ गया। ये माइनस का चार है, ये माइनस का आठ है, तो भी एक जैसे हैं। यहाँ कुछ गड़बड़ है, सॉरी ये प्लस का है, ये प्लस का चार है, ये माइनस का आठ है। देखिए प्लस का चार माइनस का आठ, अलग अलग निशान है, घटेंगे। आठ में से चार गया चार, निशान बड़ी संख्या, बड़ी संख्या आठ है, आठ का कौन सा निशान है, माइनस, तो माइनस का चार हो गया, ठीक है, तो माइनस चार एक्स स्क्वायर। क्लियर है? घटा के लिए चिन्ह बदलने हैं। अब देखिए क्वेश्चंस देखिए, फर्स्ट में आपको जोड़ना है, सेकंड में भी आपको जोड़ना है और इसमें भी आपको जोड़ना है और इन तीन में आपको घटाना है। तो चलिए करते हैं आंसर। ये देखिए ये आपके आंसर मैंने किए हुए हैं। तो सबसे पहले हम एडिशन वाले देख लेते हैं, जोड़ने वाले, ठीक है, वो इजी समझ में आ जाएंगे पहले। बेटा देखो एडिशन वाले में तो आपको निशान कहीं चेंज नहीं करना है। अब आप देखिए ये एक प्लस का निशान है, एक माइनस का निशान है। मैंने क्या बताया था, जब दो निशान अलग अलग होते हैं तो हम घटाते हैं हमेशा। तो नौ में से आठ गया एक, निशान बड़ी संख्या का आएगा तो नौ के आगे क्या है, माइनस। इन क्वेश्चन में जोड़ना घटाना एक ही चीज़ होती है। हाँ, जस्ट अगर मैं बोलती हूँ दस, मैं अगर बोलती हूँ दस और पाँच को जोड़ लें तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, पंद्रह। मैं बोलती हूँ दस में से पाँच को माइनस कीजिए तो आपका आंसर आएगा पाँच। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि घटाने वाले में भी आप घटाएंगे ही, जोड़ भी सकते हैं। अब जैसे हमने यहाँ किया, यहाँ क्या किया, कहने के लिए तो ये जोड़ने वाले सवाल हैं, पर हम क्या कर रहे हैं, नौ में से आठ गया एक, हम तो घटा रहे हैं, ठीक है। तो निशान के हिसाब से करना है, बस आपको ये ध्यान रखिए। यहाँ देखिए बेटा प्लस का सात है, प्लस का सात है, दोनों प्लस प्लस के जुड़ेंगे चौदह वाई। यहाँ एक प्लस का एक माइनस का घटेगा, नौ में से छः क्या तीन, तो माइनस तीन एक्स वाई, और ये दोनों प्लस के हैं तो तेरह एक्स स्क्वायर। पहले हम प्लस प्लस वाले देख लेते हैं, ईजी वाले। यहाँ देखिए बेटा इसमें, नहीं सॉरी सेकंड में ही देख लेते हैं। यहाँ भी आपको देखिए दोनों निशान उल्टे हैं तो नौ में से आठ गया एक, नौ के आगे प्लस का निशान है तो प्लस लगा दिया। यहाँ दोनों प्लस के हैं, आठ और चार बारह, बारह एफ जी। यहाँ भी दोनों प्लस के हैं, छः और सात तेरह एक्स सी, ये माइनस फाइव एक्स स्क्वायर ऐसे का ऐसे ही। इसमें देखिए यहाँ भी आपको दोनों निशान उल्टे हैं तो हम घटाएंगे, नौ में से आठ गया तो कुछ यहाँ मैंने एक लिखना भूल गई हूँ, एक लिख दीजिएगा। जहाँ कुछ नहीं लिखा है एक्स वाई जेड के साथ में वहाँ एक होगा, ठीक है। तो ये एक हो गया, सात और सात कितना होगा चौदह वाई जेड। यहाँ देखिए नौ में से तीन गया माइनस छः, ये बेटा माइनस का है, माइनस छः एक्स वाई जेड, और यहाँ पे आठ है, यहाँ कुछ नहीं है तो वन मानते हैं, आठ और एक नौ, नौ एक्स स्क्वायर। क्लियर है। फोर्थ वाला देखिए माइनस करने वाला, सॉरी थर्ड वाले देख लेते हैं, हाँ यहाँ से देख लेते हैं। अब ये घटाना है, उन्होंने बोला हुआ है स्पेशली घटाना है तो उसमें निशान बदलने हैं, तो प्लस का माइनस कर दिया, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, ये कर दिया। अब ये देखिए माइनस का सात और माइनस का नौ, तो एक जैसे हैं, जुड़ जाएंगे। अब आपको ये निशान भूल जाने हैं, इनको नहीं देखना है आपको, ठीक है। तो माइनस का सात और माइनस का नौ, माइनस का सोलह हो गया, प्लस का तीन और माइनस का सात तो माइनस फोर एफ जी हो गया, प्लस का चार माइनस का नौ माइनस फाइव एक्स सी, माइनस का फोर माइनस का नौ दोनों जुड़ जाएंगे तो माइनस तेरह वाई स्क्वायर। एक जैसे निशान है तो जुड़ेंगे, अलग अलग निशान है तो घटेंगे। बस आपको ये फंडा याद रखना है। जहाँ कुछ नहीं लिखा है वहाँ वन मान लेते हैं, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन। क्लियर है? तो नौ और एक दस, माइनस हम नीचे वाले निशान देखेंगे, माइनस का तीन और माइनस का एक तो माइनस का चार, प्लस का चार और माइनस का एक तो आपका थ्री ए बी सी। क्लियर है? सिक्स में भी बेटा ऐसे ही है, यहाँ कुछ नहीं है तो वन मान लेते हैं। तो ये देखिए nine B C one B C, तो ये ये माइनस का ये प्लस का एट बी सी आ गया। यहाँ पे वन मान लेते हैं, माइनस का थ्री माइनस का वन तो minus four A B, four plus का फोर प्लस का वन तो फाइव ए बी सी। यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको अच्छे से समझ में आए। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.